मानवता के वास्तविक ढांचे को तैयार करने के लिए, मानवता के वास्तविक रूप को लाने के लिए, मानवता के वास्तविक उत्थान के लिए जो प्रयास हमेशा से होते रहे हैं, हो रहे हैं, होते रहेंगे, लेकिन उन राहों में हमेशा से बाधाएँ आती रही हैं, आ रही हैं, आती रहेंगी। परंतु महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि मानव सभ्यता के वास्तविक ढांचा को तैयार करने के लिए जो बाधाएँ पिछले समय में आईं, शायद हम उस पर या उन पर करारा प्रहार न कर सके, उन्हें कुचल ना सके, उन बाधाओं का निराकरण न कर सके, जिसके कारण उनका सीधा प्रभाव मानव सभ्यता, मानवता के वास्तविक ढांचा पर पड़ा। और यदि नहीं पड़ा होता तो समाज में इतनी नकारात्मकताएँ, इतनी अराजकताएँ, अशांति, असत्य, अधर्म, अन्याय, अराजकता, हिंसा, दंगा, फसाद, मार काट, भ्रष्टाचार, खून खराबा, कमीशन खोरी कमीशन खोरी, घूसखोरी आदि प्रकार की लंबी लिस्ट से भरी ये समस्याएँ मानव सभ्यता के लिए बाधा नहीं बन जाती। मैं फिर इस बात को स्पष्ट कर देना चाहता हूँ, नकारात्मक गतिविधि को तुरंत ही कंट्रोल किया जाना चाहिए और आगे भी हमें इस पर कदम उठाना होगा, तभी हम मानवता के, मानव सभ्यता के वास्तविक ढांचे को, मानवता के अपेक्षित रूपरेखा को तैयार कर सकेंगे। और जब हम तैयार कर सकेंगे तभी हमें उसका लाभ भी मिल पाएगा। जब तक हम यह प्रयास नहीं करते तब तब तक उन परिणामों का भी हम केवल इंतज़ार ही कर सकते हैं।